कि कैसे करनी है और जो हमारे मेहमान है जिनका नाम है संदेश बंधू जी इन्होंने कैसे करके प्रपरेशन करी इस पूरे discussion से आप बहुत सारी शीज़े निकाल सकते हैं कि कैसे करके preparation करनी है क्या आपकी book list होने चाहिए क्या strategy रहती जो लोग first attempt में जैसे संदेश बंदू जी ने अभी तो पूरी बातचीत करेंगे तो हम जानेंगे ही किस तरीके से first attempt में JRF qualify किया है वह भी केवल और केवल 20 साल की उम्र में आप इनसे inspiration ले सकते हैं और सीख सकते हैं कि कैसे करके आपको भी जैरेफ qualify करना है क्योंकि इंडिया के अंदर देखिए अगर आप हर दूसरे student को देखेंगे तो जैरेफ का उसका सपना रहता है यह लेकिन जितने form भरने सबसे पहले तो संदेख बंदू जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है और बहुत-बहुत शुक्रिया आप सबसे पहले सप secular आप अपनने बारे में कुछ बताएं अपने background के वारे में आपका इसके वारएं नाप संदेशिबंदू है और मैं जो है graduation मेरा 11 शविद्धाले से 13 परिशी फर इनकी books आपके भी वीडियोस है उस पे तो वही डिपार्टमेंट उसी डिपार्टमेंट से हम भी हैं और उसके बाद सर्पोष्ट ग्रेजवेशन भी मेरा यहीं लावाद से चल रहा है और प्रॉपर मैं रहने वाला भी इलावाद कही हूं तो जी सर आपने जैसे कि हमने पहले बी बातचीत करी और आपने बताया कि आप सर ऐसे प्रप्रेशन का मतलब प्लानिंग तो ग्रेजवेशन से ही थी तो मेरा पहला टार्गेट यह था कि ग्रेजरवेशन ज्य्यादा कुस्त समय नहीं सोचे थे लेकिन इतनी प्लानिंग थी ग्रेजवेशन में अच्छे इसमें तो एक प्लानिंग वहां से हुई तो ग्रेजुवेशन में अच्छे माक्स है अच्छे परसेंटेज आए तो वहां से सब्सक्राइब करें लेकिन में तो जैसे बेसिक्स तो माली जै अगर ग्रिजुवेशन स्ट्रॉंग रहेगा तो उससे काफी हल्प मिलेगी जिया बिल्कुल अगर वहीं क्योंकि ओवरॉल सारी चीज़ें अगर आप मिला देंगे उसको ही मिला जुला सब्सक्राइब बनता ह सब्सक्राइब अपना सही बताएं तो जैसे मेरा कोई जियोग्राफी बैगराउंड नहीं था ट्वेल्थ मेरा बाइलोजी से है तो मैं जब यहां मेरा एडमिशन हुआ इलाबद विश्विद्याले में तो फिर NCRT's टीचर्स ने कहा कि NCRT's आप लोग पढ़िये क्योंक सब्सक्राइब बहुतिक बुगल सबीन सिंग सर्गी उससे हम लोगोंने बेसिक्स स्ट्रॉंग किये अपने NCRT's भी पढ़ी और वीडियो भी देखते रहे यूट्यूब पे और ऐसे करते करते बीए फस्ट इयर सेकेंड यर थर्ड इयर इसमें पूरा अपना प्रॉपर बेस बिल्कुल स्ट्रॉंग हो गया और मार्क्स भी अच्छे है इसी के साथ और फिर में का जब इंट्रेंस देना हुआ इलावाद का तो उसमें भी बहुत अच्छी तयारी होगी इंट्रेंस के लिए क्योंकि इंट्रेंस के लिए पूरा पढ़ना पड़ता है अम्रों को इससाले बस तो इन सभी चीजों ने आगे बहुत हैल्प की कुछ दिक्कतों का सामना आया कि आपको कभी ऐसा लगा हो कि मुझसे जोग्रफी में प्रपेर नहीं हो पाएगी ऐसे कुछ दिक्कतों का आपने सामना किया जी सर बिलकुल जब हम लोग भी ये फरस्ट इयर में थे तो एक बार तो मतलब मुझे लगा कि एक मतलब नहीं हो प लेकिन दीरे दीरे पढ़ते पढ़ते फिर चीजें इजी हो गई थर्डी अर्ट अगते आते तो नौर्मन हो गया सब लेकिन दिक्कते आती हैं सर्ट के साथ काम करते रहेंगे तो कुछ भी असंभव नहीं है यह अपने साथ जी से तो आप एक बार अपने जरह बुकलिस्ट के बारे में बताएं कि कैसे करके एक एक करके युनिट वाइज तूकि आपसे बहुत सारे स्टेटेंटें जो इंस्पायर होंगी इतनी कम उम्र में जेराफ कालीफे करना वह नौन जोग्रिफिकल बैगराउंड से होना अपनी एक बार आप बुकलिस्ट के बार उसमें तो सभीन सिंग सर की बुक बेस्ट है उससे बुक मार्गेट में कोई भी नहीं है चाहे जियो मॉर्फोलोजी कियो क्लाइमेटोलोजी ओशनोग्रॉफी या उनकी जो एक फीजिकल जियोग्राफी की बुक आती है जो कि इसमें चारों युनिट से एक साथ दी हुई हैं वो मेरे हिसाब से मेरे अगर अभी तक की लाइफ की वन आप तो बेस्ट वुक ऑफ जियोग्राफी हम कह सकते हैं उसको क्योंकि उसमें सभी चार युनिट से एक ही बुक में है और बहुत अच्छे से उसमें है और थॉट के लिए माजिद उसेंसर की और एक एकिंड़ी मारे सर की बुक आती है युदो के आँ वो बुक काफी अच्छी है और पॉपलेशन के लिए चाणना की बुक और हिजी मौरे की भुक भी थीक है इंडियन जिग्राफी और रीजनल के लिए भी माजीद उसैन सर आर्सी तीवारी सर की इंडियन जिग्राफी काफी बहतर है तो यही सब नॉर्मल बुक्स जो हम लोग रिजुएशन में पढ़ रहे हैं और पीजी लेवल पे पढ़ रहे हैं प्रॉपर पहले मेरा टार्गेट यही था कि हम सेलेबस को पूरा अच्छे से कावर करें जैसे बहुत सारे स्टुडेंट्स क्या करते होंगे कि अरिहंत की यह इस तरह की जो मार्केट्स में बुक हैं उसको लेके परपेरेशन करते होंगे लेकिन सही यह होना चाहिए कि जो म बॉक्स हैं प्रॉपर जिसमें डिटेल में चैप्टर से उसको पढ़ना ज्यूरुरी है उसको पर ना जाते हैं पहले आपको अपना कोर स्ट्रॉंग करना चाहिए अपने बुक्स के बारे में बता है लेकिन मैं आपसे एक और इस प्रेसिफिक अलग से पूछना चाह रहा उसी के अंदर कई चार सबसेक्शन दिए हैं रिमोट सेंसिंगा लगें कार्टोग्राफिया लगें इसको कैसे प्रपेर किया आपने इसके बार मतलिए उसके लिए वह चीज डियालटी है कि प्रेक्टिकल लगबग सभी स्टुडेंट्स का वीक होई जाता है यह सब के है उसमें यही हम लोग किये कि पेपर सॉल्व किये विश्ले सालों के और कुछ बुक्स में हम लोग नोट्स भी बनाए वह तिक रिजुवेशन लेवल पे और में भी तो उसी से हल्प ली मिली हम लोगों को लेकिन सर इसमें मेरा एक यह प्लान था कि जैसे 10 यूनिट्स है और इसीज मैंने अपने काफी फ्रेंट्स को भी बताया कि आप 10 में से सभी यूनिट्स पे कमांड नहीं कर सकते यह तो बिल्कुल रियल्टी है तो इसमें 10 में से किनी 6 को आप चूज करिए उस पे कमांड करिए अपनी जैसे मैंने थौट मेरा काफी स्ट्रॉंग था इस तरह की जो फिजिकल वाले यूनिट्स थी जो मॉडल्स वाले सेक्शन थे जिसका मैंटर एविलेबल हर जगा है तो उसको मैंने बिल्कुल इस्ट्रॉंग किया और जैसे जो कुछ टॉपिक है रिजिनल डेवलपमेंट के एकोनॉमिक जियोग्राफी प्रैक्टिकल इस इसके कंटेंट भी ज्यादा एविलेबल नहीं है तो उसको मैंने थोड़ा साइडवे कर दिया कि इसमें ज्यादा महिनत नहीं करनी है इसमें सिर्फ पेपर सॉल्व करके जाना है और थोड़ा सेलबस एक बार देख लेना अच्छे से तो यहीं सर मेरी प्लानिंग रहें कि किनी छे को बिल्कुल करना है और बाकी 3-4 यूनिट को थोड़ा लाइटने लेके चलना है कि आपको शक्ता है क्या है तो आपको वो देखना है इस से पहले एक बात कहीं थी कि वोड़ा तो सभी के लिए होता ही है एक समय पर ऐसा लगा आपको कि पता नहीं होगा या नहीं होगा तो उस समय पर आपको क्या मोटिवेशन क्या पॉइंट रहा है नहीं हमारा नहीं हो लाइन कर पाहें या नहीं कर पाहें तो सुच है है अपने क्या कि एक वर टोग्रेजुएशन में। शुरू किये तब पता चला कि चाहे बीए में कितने भी अच्छे परसेंटेज आए हो या टॉपर ही रहे हो फिर भी उसका कोई फरक नहीं पड़ेगा नेट में यह विलकुल यह लग लेवल की चीज है तो इसमें एक आख बार तो लगा कई बार मैंने अपने टीचर्स को मै लिए तो मेरी लाइफ के तरीके से पहला कॉमपटेटीव घ्जाम सम इसको कह सकते हैं तो इसलिए बस मेरे यह था कि पहली बार दे रहें देखते हैं कैसा आता एक बस इसी लिए तरीके से हो गया मतलब एक सारी जीजों की जड़ेग है कि अगर आप हार्ड़ वर्क करना जानते हैं तो कोई चीज आपके लिए मिलकुल तो देखिए आपने जैसा कि बताएं कि इसके पहले भी आपने कायश बात को लेकिन आप एक बार में बताएं कि कितना हो सकता है जैसे स्टुरेंट के बीच में मार्केट में यह भ्रहम एवलेवल है कि आपको अगर दुनिय भी घलत है और मैं एक बहुत पहले जब मैं प्रपरेशन कर रहा था तो भी मैंने एक सर का इंटरव्यू भी देखा था तो उनकी बात मुझे आज भी याद है वो भी जयारे भी क्वालिफाइड है तो उन्होंने बताय था कि विद्वान अगर पढ़ने के चक्कर में आप तो मुझे लगा कि अब बहुत ज्यादा पॉड़ना या बिल्कुल पिद्वान बन जाना उस विशह में इससे कुछ नहीं होने वाला बिल्कुल स्टेटेजी अपनी मेंटेन करनी पड़ेगी प्लानिंग के साथ काम करेंगे तो कॉम्पूटेशन है इसका नाम ही कॉम्प तरह के जो इस तरह के ग्रूप से इसको पढ़ना है बहुत सारी चीजें उसमें लेकिन जब आप पांच साल का पेपर उठाएंगे तो उसमें आपको सार डेड़ सो में या सो कोस्टेंस में नब्य कोस्टें मैं किंडर से मिलेंगे तो उससी एक चीज के लिए हो जाती है क तो पेपर सॉल्व करना बहुत जरूरी है इसके लिए तो हमको पता चलेगा कि कितनी गहराई से कोश्टन आ रहे हैं कहां से कोश्टन सा रहे हैं यह चीज है अब आपने और इसी से फिर स्मार्ट वर्कों पाएगा आपने पीवाई क्योंस पर बात करें दी तो यहीं से आ किसी और कंपुटेटिव एक्जाम की बैंकिंग ऐसे से रेल्वेल की हम एमसी की जोग्रफी के उठा करके देखने क्या वह हमारे लिए प्रेलेवन से रहेगा इसके बारे में बताईए पीवाई की उसका क्या इंपॉर्टन से इसमें हम यह कहना चाहेंगे कि एमसी क्यूज जो हैं जैसे आप मार्केट में अरिहंद की जो बुकाती उसमें बहुत सारे कोश्चन्स दिये हैं जो कभी आए नहीं इनिट में वह अपने से बनाएवे कोश्चन सुनके हैं में इंट्रेंस की बुक्स आती हैं तो ऐसे कोश्चन्स को जो भी लोग लगा रहे हैं इस वीडियो को देख रहे हैं वो लगाना बंद कर दें अभी से कि एवल प्रीवियस यर के ही सॉल्व करें जो आए हुए हैं क्योंकि उससे जैसे मैंने इस बार जो एक्जाम दिया त तो बहुत होती है उससे और कितना एर का कितना बैक अगर हम जाए तो मैंने तो सर्फ फाइफ यर्स के देखे थे बहुत ज़्यादा बीचे जाने की जरुए हैं मतलब आपको इतने सब्सक्राइब कि हाँ आइडिया एक लग जाएगा जिससे कि यह कोई कॉंसेट पढ़े हमें दिमाग में यह बात रहे कि यह चीज़ पूछी जा सकते हैं यह इंपॉर्टन्ट है उससे हमें चलिए तो इसके बाद आप नेक्स बारे में बताई हमने पीवाई की उस पर डिसकुशन कर लिया अब इसके बाद हम कॉंसेट पढ़ते हैं हमें क्योंकि हर चीज़ या अब तो बहुत जादा प्रॉब्लम नहीं आई और नोटस में यह कहना चाहेंगे कि जैसे बहुत सरे हमारे भी फ्रेंट्स लोग हैं वह काफी बिनको कॉपी कर लेते हैं बुका तो कॉपी नहीं करने की जरुबत है कि जो जबुख में उसमें से एलेटटेट चीज को चाहटने की जरुबत है और एकबहुत इंपोर्टेन चैज हम यहां बर बताएंगे कि सभी लोग एक डायरी रखें और उसमें की वर्टस करें मैं जब त्यारी की शुरुआत की ती तो मैंने यही किया था कि जैसे कोईABी चैप्तर उठा लिया मालभी बढ़ने के बाद उसमें जितने भी कीवर्ड्यस मिले धर्मल प्रेशर Stern EA टैनमिक प्रेशर बइल तो जो भी विउट्स मिले उन वर्ड्स को मैंने नोट किया बस एक मोटी डायरी मेरी बन गई और जब भी खाली बैठे हैं मालीजे कहीं सफर बजा रहें कहीं पर उसी डायरी को पलटते रहे देखते रहे तो वो बिल्कुल वो कीवर्ट्स याद हो जाएंगे अच्छे से लेकिन एक छोटी सी नोट्स डायरी जिसमें कीवर्ट्स आपके मेंशन होने चाहिए लास टाइम में तो हम अगर कई सारे इतना हमारे पार जत्था हो जाएगा उसको तो लेकर जाने सकते तो वहीं सब्सक्राइए आपने कहा कि जैसे हम ट्रेवल कर रहे हैं तो ट्रेवल करत हैं तो अपने समय का करना चाहिए आप एक सेकंड के लिए एक मिनट के लिए आप यह नहीं सो सकते कि मैं अभी तयारी नहीं कर रहा है जब तक आप तक तक तयारी में रहेंगे इस बात को ध्यान में रखने वाली बात है कि कि अगर आप पढ़ें तो आपका आराम से हो जा लेकिन फिर भी मैनत तो करनी पड़ेगी और बस यहीं फोकस होना चाहिए कि सेले बस पूरा अच्छे से कवर करें अब सबकी अपनी स्पीड होती जैसे अब हम लोग ग्रेजुएशन से काफी चीजें पहले से तयार थी तो जादा मैनत नहीं करनी पड़ी अब कुछ अगर आपने शुरुआती दौर में क्योंकि सभी को समय लगता है जैसे आपने का तो अगर आप एक पर आजाएंगे तो फिर चीज़ें आपके लिए असान हो जाएं तो बिलकुम मेहनत से ना घाव रहें अगर आप मेहनत कर सकते हैं आप भी कर सकते हैं बस मेहनत की बात ह सकेंगे दूसरी चीज़ आप देखिए यह बताइए कि इस्टुडेंट आजकल आउनलाइन प्लैटफॉर्म का जावान है इसको कैसे करके दूर किया कैसे करके आपने सोचल की सोचल प्लैटफॉम बुरा भी नहीं अगर आप इसको कैसे दूर रखा कैसे अपने एक्जाम पर फोकस रखा कैसे करके इस्टुडेंट आज करें तो बताइए सर इसमें यही है कि जैसे अब आपके वीडियोज भी हम लोग देखते हैं काफी बहुत सारे वीडियोज यूटूब पे अविलेबल हैं तो उससे काफी हेल्प मिलती है बहुत सारे कॉंसेट्स हम लोग को बुक में समझ में नहीं आते हैं योकि मैंने तैयारी के दौरान देखा कि जो हम लोग ग्रिजुएशन से बहुत सारी चीजें नहीं समझ में आ रही थी वो वीडियोज के मात्यम से समझ में आई तो हेल्प तो इसकी मतलब इससे बहुत ज़ादा होगी स्टुडेंट्स की और वह भी रही है हम लोगों ने भी काफी ज्यादा जो हैसी की साहएता से तो इसका थर इंपॉर्टन्स तो बहुत जादा है लेकिन एक टाइम लिमिट बनानी पड़ेग कि हाँ बुक्स को भी पढ़ना है बुक्स को बिल्कुल भी नहीं चोड़ना है और एक बर बुक वाला कंटेंट त्यार हो जाए तो इसके बाद फिर वीडियोज भी देख लें दोनों को मैनेज करके चाहिए और साथे साथ जैसे मान लीजिए आपको एक क्वेशन सौल कर रहे हैं आपके सामने कोई आगया जो आपको नहीं आता है तो इस्ट्रेंट आजकल जबने लिए क्या करते हैं कि ग्रूप में डाल जिया कि आप हमें इसका अंसर बता दो बस क्या यह सही तरीका है आप को समझ मैं आगा कि यह content हमारे त हैं यह मतलब content तो सारे जरूरी क्योंकि कहीं निगान बढ़ेगा उससे लेकिन इस exam के लिए content जरूरी है कि नहीं यह चैटे मंको तभी पता चलेगी questions से जैसे example में यह सार जो स्लोप डेवलपमेंट के मॉडल्स हैं बहुत सारे मॉडल्स हैं हम लोगों के यंग का है और लेकिन अगर हम पेपर उठाके देखें माली यह कोई अब सुरू कर दिया तो एक हपता मॉडल यह पड़ता रहे गया लेकिन जब वह कोश्चन देखेगा तो उसको पता चलेगा क कि इससे सिर्फ यह कोश्चन आता है कि पेंक ने कौन से मॉडल दिया और डेविस ने कौन से मॉडल दिया तो आपका काम हो जाएगा तो वही चीज़े सर्गी पेपर सॉल्व करने से ही कंटेंट क्या हमें यूज करना है यह भी पता चलेगा हमको क्योंकि कंटेंट उसके तो कोई लिमिट ही नहीं कह सकते हैं बहुत जादा कंटेंट है तो बहुत अच्छे जी सर अब जरह आप इस बारे में बता है कि जो अगर कोई आज इस वीडियो को देख रहा है कोई वेगर स्टुडेंट अभी तैयरी उसने शुरू ही करी है तो इस समय पर क्या डूस होन सकते हैं इंत्रस्टिंग बना सकते हैं कि इसमें हम ऐगे कि अगर जो लोग रिजुयेशन मेहों भी बहुत सार लोगो देख रहे होंगे वह अभी अभी यह घnement तो जैसित सरे लोग जैसे लाहबाद में क्या सिस्टम है काफी ज्यादा की कोचिंग क़्या लोग काफी लोग UPSC वाले हैं तो बहुत सारे लोगों को यह लगता होगा कि UPSC में अगर हम त्यारी कर रहे हैं तो यह हमारे लिए काफी एजी होगा तो हलके में नहीं लेना है इस एक्जाम को क्योंकि अगर लाइटली लेंगे तो फिर क्योंकि सर मैंने यह मेरा फर्स्ट बहुत सारे अच्छी चीजे हैं लेकि फिर भी यह एक्जाम इतना टफ इसलिए है क्योंकि जैसे मेरे ही एक फ्रेंड के 17 कोश्ट चूड़ गया है बहुत सारे लोगों के कोश्ट चूड़ जाते हैं इसमें तो टाइम का मैनेजमेंट और प्रैक्टिस यह बहुत ही जरू इस बात को आप भी यह ना सोचें कि आप यूपी सी की प्रपरेशन कर रहे हैं तो आप यूजी सी नेट कवलीफे करने हैं यूजी यूजी यूपी सी में जर्नल स्टी उसका नाम अगर आपका ऑप्शनल नहीं है तो माइनस मार्किंग है तब भी उस्ट करते हैं यहाँ मार्किंग नहीं है फोकस रहना है अगर आप फोकस नहीं हो सकता है वह आपके अप समझ सकते हैं ठीक है प्रिपरेशन करें पूरे सैलेबर करें छोड़ें घुछ बीना लेकिन उसमें बी जैसा मैंने पहले बदाये कि कुछ चीजों को स्थीजों को ज़्यादा सट्रॉग कर लें कुछ चीजों को थोड़ा सा हलुके में लेकर चले लेकिन पूरी तरीके से इग्णोर किसी भी यूनिट को ना करें थोड़ा थोड़ा पूरा कवर करें अच्छे और प्रिवियस सेर पेपर सॉलो कर लें और एक चीज जो मैं यह कहना चाहूंगा कि सभी लोग जो पहली बार देंगे एक्जाम वो एक बर कंप्यूटर पर एंटिय की जो वेपसाइट है वो ओपन करके वहां पर एक बर मॉक टेश्ट दे क्योंकि बहुत सारे लोग लोगों की माउस यूज करने की प्रेक्टिस नहीं होती है जिसे पर्शनली मैंने भी जब एक्जाम दिया मुझे ल काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है बहुत तेज मतलब घड़ी की इतनी सुई इतनी तेजी से चलती है वहां पर कि पता नहीं चलता कि कब तीन गंटे बीच जाएंगी और पता चलेगा कि बहुत सारे कॉस्टेंस बचे हुए हैं अभी बहुत बहुत शुक्रिया संदेशी आप इस्टुनेट देख रहे हैं कि इतनी पहनी नजर है आपकी इंगी एक्जाम पर आगे जाना चाहेंगे और रिसर्च के फीड में जाना चाहेंगे आप बहुत नाम कमाएं बहुत आगे जाएं बुलद्दियों पर जाएं इसी हमारी कामना है बहुत बहुत शुक्रिया आपके लिए और आप जो देख रहे हैं दर्शक अगर आप अपने कुछ ऐसे आपके सवाल हैं जो मैं नहीं पूछ पाया या फिर कुछ रहे गए तो 888-39 इस पर आप मुझे कॉंटेक्ट करके अपना एक्स्वियों समय से शेयर करते हैं कर सकते हैं तो शंदेशी आपको बहुत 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 नहीं निवाद थैंक यू सर्ट थैंक यू सर्ट थैंक यू सर्ट